तो दोस्तो आज हम कुनार की सूर्य मंदिर के इतिहास के बारे में जानेंगे यहां मंदिर उडिसाय राज के पूरी इस्ति जगनात मंदिर के पास 30 किलोमेटर दूरी पर है आखिर इस मंदिर में ऐसा क्या खास है जो इसे भारत के साथ अश्वरों में सामिल किया गया हिंदु धर में सूर्य देव की पूजा का बिसे समात्तो है सास्त्रों में सूर्य देव को ग्रहों का राजा मना गया है वेद पुरानों के मुताबिक सूर्य देव की अराधना से कुंडली के सभी दोस दूर होया आते हैं वही सबी देवताओं में सूरी ही एक ऐसा देवता हैं जिनके सक्षात प्रतेक्ष रूप से दर्शन होते हैं इसके साथ ही सूरी देवता की रोषनी से ही जीवन संबह हो है यही नहीं धर्ती पर सूरी उर्जा का सबसे महत्व पूर्ण सुरोत है वहीं वैदिक गाल से सूरे देव की पूजा अर्चना की जा रिये कुछ बड़े राजाओं ने भी सूरे देव की अराधना की और कष्ट दूर होने पर मनुकामनाई पूर्न होने पर सूरे देव के प्रती अपनी अटूट आस्ताप दिखाने के लिए कई सूर्य मंदिरों का निर्मान भी करवाया उन्हीं में से एक है कुनार क्या सूर्य मंदिर जो की अपनी भव्यता और अद्बुत बनावर के लिए पूरे देश में प्रसीद है देश के सबसे प्राचीन एतिहासिक धरोवर में से एक है इस प्राचिने सूर्य मंदिर का निर्मान 1250 इस्वी में पूरी गंगा राजावन्स के प्रसीद समराथ नर्सीमा देवने करवाया था कुनार का ये सूर्य मंदिर के सिर्ष पर एक भारी चुम्बक रखा गया था और मंदिर के हर दो पथल रोही की प्लेटों से सुसजित है कहा जाता है कि मैंगनेट के करण मुर्ती हवा में तेरती हुई दिखाई देती थी इस मंदिर में प्रत्यक दो पत्थरों के बीच में एक लोहे की चादर लगी हुई है मंदिर के उपरी मंजिलों का निर्मान लोहे की भीमों से हुआ है मुख मंदिर की चोटी के निर्मान में बावन टंच चुम्बक ये लोहे का उपयोग हुआ है माना जाता है कि मंदीर का पूरा ड्राचा इसी चुम्बक के वज़े से समुंदर की गतिविधियों को सहन कर पाता है और इस मंदीर में सूर की पहली किरन सीधे मुखित परवेश द्वार पर पड़ती है सुर्की किर्ने मंदिर से पारोकर मूर्ती के किंद्रे में हीरे से प्रतिबंदित होकर चमकदार दिखाई देती है मंदी की सनरचना और इसके पत्थरों से बनी मूर्तिया काम सुत्र को भी प्रदेसित करती है जो इस मंदिर की अन्य विशेस्ता को प्रदेसित करता है 1984 में उनेसको द्वारा वर्ड हिटेज में सामिल किया गया यह मंदिर 229 फीट यानी 70 मीटर की उचाई की है कुनार कि सुर मंदिर से जुड़े और भी रहस्माई और एतिहासी घटनाई के बारे में जाने के लिए हमारे चैनल पर जाकर दूसरा वीडियो देख सकते हैं धन्यवाद